नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि jyotish Gyan के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस astrology तक पढ़ाया जाएगा। और यदि आप उस सीरीज को अटेंड करते हैं, उस सीरीज को पूरा सुनते हैं, तो कोई दो राय नहीं कि आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। पिछली बार हम लोगों ने शनि तक के ग्रहों के कारक के बारे में बता दिया था कि ग्रहों के कारक शनि किन किन ग्रहों का कारक होता है, किन किन चीजों का कारक होता है शनि ग्रह। आज हम बात करेंगे कि राहु और केतु किन किन चीजों के कारक होते हैं। राहु और केतु भी जान, हम जानते ही हैं, जैसे वो छाया ग्रह हैं और हालांकि उनका कोई भौतिक अस्तित्व नहीं होता, पर फिर भी छाया ग्रह के रूप में भी वो किसी न किसी चीजों के कारक होते हैं। वो किन किन चीजों के कारक हैं, यानी उन चीजों की बात चलेगी तो हमको राहु और केतु ग्रह को देखना पड़ेगा जब भी उन चीजों की बात चलेगी। कारक का मतलब यही होता है कि राहु का कारक और केतु कारक का मतलब यही है कि जब भी उन चीजों की बात चलेगी, उन चीजों के बारे में कोई प्रश्न आएगा तो हमको राहु और केतु को ही देखना पड़ेगा। तो राहु और केतु, ये मैंने आपको बताया कि ये छाया ग्रह हैं, इमेजिनरी पॉइंट हैं। नासा भी इनको इमेजिनरी पॉइंट मानता है, जो कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में मैक्सिमम इसका यूज होता है, चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण के अंदर। और ये जानते हैं कि पृथ्वी के मार्ग को और चंद्रमा के मार्ग को जहां इंटरसेक्शन होता है वहां पे राहु और केतु दो पॉइंट्स बनते हैं और वो राहु और केतु कहलाते हैं। कहते हैं कि राहु और केतु, राहु जो है वो संग्रह का कारक है। संग्रह मीन्स कलेक्शन का कारक है। कई लोगों की आदत होती है, जैसे टिकट स्टैम्प्स वगैरह कलेक्ट करते थे पहले के जमाने में लोग, उसको बोलते थे हॉबी को, आई थिंक फिलेटली, फिलेटली इस हॉबी को बोला जाता था। तो फिलेटली जो होती थी, यानी इस तरह की संग्रह करना, स्टैम्प्स का संग्रह करना या किसी चीज की पुरानी वस्तुओं का संग्रह करना या किताबों का संग्रह करना, ये सब राहु से देखा जाता है। अधार्मिक मानव, अधार्मिक मानव मतलब यानी जो मानव धर्म के रास्ते पे ना चलता हो और धर्म को ना मानता हो। धर्म के रास्ते पे मतलब ये है कि ह्यूमैनिटीज के रास्ते पे ना चलता हो, बेसिकली यूं समझिए कि मानवता के रास्ते पे ना चलता हो, वो अधार्मिक मानव जो होते हैं वो राहु से ही देखे जाते हैं। कुतर्क करना, राहु के साथ ये प्रॉब्लम है कि राहु की दशा होती है तो इंसान कुतर्क बहुत करता है, किसी की बात को सुनता नहीं, उसके अंदर ये बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। हमेशा भ्रम की स्थिति उसके साथ बनी रहती है, चिड़चिड़ा रहता है, पेट की प्रॉब्लम उसको होनी शुरू हो जाती है जब भी राहु की महादशा हो जाती है, यार दोस्तों में मिलना ज्यादा हो जाना शुरू हो जाता है और कुतर्क बहुत करता है, इलॉजिकल थिंग्स, इलॉजिकल बातें करेगा, आपकी बात मानेगा नहीं, सुनेगा नहीं, जिद्दी हो जाएगा। जुआ, जुआ भी हम राहु से देखते हैं। किसी इंसान में अगर जुआ खेलने की प्रवृत्ति है, वैश्यावृत्ति की प्रवृत्ति है किसी इंसान के अंदर, तो कौन सा ग्रह देखें कि इसके अंदर जुए की प्रवृत्ति या वैश्यावृत्ति की प्रवृत्ति तो नहीं है, तो उसके लिए भी हमको राहु ही देखना पड़ता है।
जैसे मैंने आपको बताया कि राहु की महादशा हो तो राहु की महादशा में भ्रम उत्पन्न हो जाता है, हमेशा एक भ्रम की स्थिति बनी रहती है। और ऐसे में कहते हैं कि जब भी राहु की महादशा किसी की हो तो ऐसे जातक को अपने आप से डिसीजन लेने अवॉइड करने चाहिए, किसी न किसी बड़े से बात करके या किसी न किसी से साथी से बात करके ही डिसीजन लेने चाहिए, क्योंकि भ्रम की स्थिति होती है और भ्रम में डिसीजन अक्सर गलत लिए जाते हैं। जादू का कारक भी राहु है, मैजिक का कारक भी, वो भी राहु कहलाता है। जब भी मैजिक की बात चलती है तो राहु से देखते हैं। झूठ का कारक भी राहु है, कोई इंसान बहुत झूठ बोलता है तो उसका राहु चेक कर लेना चाहिए। सरीसृप, ये तो हमने राहु केतु के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ा ही है, जो समुद्र मंथन की कहानी है वो हम लोग सब लोग जानते हैं। तो सरीसृप यानी इस तरह की चीजों को भी हम राहु के कारक मानते हैं, जो इस तरह की रेंगने वाली चीजें हो, बर्बरता, कट्टरता। अच्छा, सुसज्जित यान भी राहु के किस उसमें आता है, उत्तर कालामृत में दिया हुआ है ये सुसज्जित यान। ये सुसज्जित यान जो है बहुत बढ़िया यान, वो राहु के कारक में आता है। अगर कहीं बहुत बढ़िया यान हो कोई तो कह सकते हैं कि राहु उसका कारक है। दर्द का कारक राहु होता है, वृद्ध का कारक राहु होता है, राहु को दादा भी बोलते हैं तो वृद्ध का कारक भी राहु होता है। नागलोक का कारक राहु होता है, क्रूरता का कारक राहु होता है। अगर इंसान क्रूर है बहुत ज्यादा तो मालूम चलेगा कि भाई उसके अंदर राहु की कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर है, यानी राहु की वजह से ये सब चीजें होती हैं। उर्दू भाषा का कारक भी राहु है। ऐसी सारी भाषाएं जो अपोजिट साइड से लिखी जाती है उनका कारक राहु है। जुनून का कारक राहु। राहु क्या है कि आपके अंदर एक जुनून पैदा कर देता है। ये एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है, जैसे केमिकल रिएक्शंस में कैटलिस्ट होते हैं ना, कि वो उनको डाल दो तो बहुत तेजी से रिएक्शन होती है। तो जुनून भी ऐसे, जिस भाव में बैठेगा राहु, आपके जिस भाव में राहु हो उस भाव के रिजल्ट्स के साथ आपके अंदर जुनूनियत भर जाएगी। आपको उस भाव के रिजल्ट पाने में आपके अंदर जुनून दिखाई पड़ेगा। राहु चौथे भाव में है तो चौथे भाव से आपको चौथे भाव के रिजल्ट पाने के लिए आपको जुनून दिखाई पड़ेगा, आपको प्रॉपर्टी के लिए जुनून दिखाई पड़ेगा, आपको सुख के लिए जुनून दिखाई पड़ेगा। तो ये चीजें होती हैं, ऐसे कारक राहु के कारक होते हैं, ये जो मैंने आपको बताए। उसमें यही है, राहु जब बली हो तो प्राप्तियां होती हैं, संतान की प्राप्ति भी होती है, विवाह भी होते हैं, विदेश गमन भी होता है, विदेश में जाना भी होता है, धार्मिक प्रवृत्ति भी होती है, सब कुछ होता है अगर राहु मजबूत हो। राहु मजबूत होने के लिए बहुत जरूरी है क्या कि राहु केंद्र, त्रिकोण या लाभ भाव में बैठा, शुभ ग्रह की राशि में हो और किसी से संबंध न रखता हो, तब तो राहु बहुत मजबूत कहलाता है और अपनी अंतर्दशा में हमेशा शुभ फल देता है।
लेकिन राहु अगर छठे, आठवें, बारहवें भाव में हो और खास तौर से आठवें और बारहवें भाव में हो तो फिर नहीं बख्शता। वो दशा बहुत ही बुरी जाती है और उसमें अचानक कष्ट होते हैं, असाध्य रोग होते हैं, मानसिक कष्ट होते हैं, पति पत्नी तथा बच्चों में बिछोह होता है और धन की हानि होती है। तो इसलिए देखना चाहिए कि राहु कहाँ बैठा है, कुंडली में कहाँ पर है, वो कुंडली में केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में है या छह आठ बारह भावों में है। कुंडली के केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में तो है, क्या वो शुभ ग्रह की राशि में है और अकेला है, किसी के साथ तो नहीं है। तो उन सब चीजों पे उसका रिजल्ट डिपेंड करता है। तो राहु को देखना बहुत आवश्यक है। राहु एकदम, क्योंकि जुनून है, एकदम ऊपर तक ले जाता है और राहु एकदम नीचे तक भी ले जाता है। इसका ग्राफ जो है बहुत ही ज्यादा वैसा ग्राफ चलता है, सिंपल ग्राफ नहीं होता इसका, अल्टरनेटिंग करंट की तरह ग्राफ होता है, कभी ऊपर चला गया एक्सिस के, कभी नीचे आ गया एक्सिस। तो आशा करता हूं कि राहु के कारक आपको समझ में आए होंगे। कारक समझ में आए हों तो काइंडली इन्हें लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा मैं ये सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग एडवांस astrology क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, from very basic to advance. छह महीने का कोर्स है, जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। उसके अलावा मैच मेकिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कुंडली मैच मेकिंग। लोग अष्टकूट गुल मिलान को ही समझते हैं कि सब कुछ उसी के थ्रू हो जाता है, उसके अलावा बहुत सी चीजें देखनी होती हैं, तो उसके लिए भी हमने मैच मेकिंग का एक शॉर्ट टर्म कोर्स स्टार्ट किया है, तो जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।